नमस्कार, NewsClick पे आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे प्रोफेसर satyajit rath के साथ COVID-19 का फिर जो बढ़ोतरी हिंदुस्तान हमारे यहाँ मुल्क पे देखने को मिल रहा है और दुनिया में भी बहुत जगहों पे फिर जिसको कह रहे हैं दूसरा वेव या तीसरा वेव देखने को मिल रहा है। पहले बात सत्यजीत बात करें हमारे मुल्क का, हमारे देश का, जिसपे इस वक्त अगर देखें तो करीब पांच छह राज्य है जिनकी रफ्तार काफी तेजी से बढ़ रहा है। उस पर खास तौर से maharashtra है, जिसमें चार शहर mumbai, थाने, nagpur, pune, इन चार शहरों में भी काफी बढ़ोतरी जो है तेजी से देखने को मिल रहा है। इससे लग रहा है कि डीएसटी का जो तथाकथित सुपर मॉडल था, जिसने प्रिडिक्ट किया था शायद फरवरी तक हम हर्ड इम्यूनिटी में पहुंच जाएंगे और ये जो है वेव खत्म होने के बाद pandemic हटता जाएगा, ये सही नहीं निकल रहा है। और बल्कि जो हम उस वक्त भी कहे थे कि pandemic की उतार चढ़ाव होएगा, जब तक वैक्सीन से इस पर हम काबू ना पा ले तब तक इस तरह से प्रिडिक्शन करना pandemic के लिए संभव नहीं है। ये लगता है सही निकल रहा है।
अब भारत सरकार के साथ बहस में ना पड़ो तो भाई अच्छा है, लेकिन सच्चाई तो ये है कि आंकड़े बढ़ रहे हैं। अब उसमें दो चार कारण हो सकते हैं। एक वजह ये है कि जैसे कि हम सब सुन रहे हैं, वायरस की अलग-अलग नस्लें सामने आ रही हैं और उनमें से कई नस्लें और तेज रफ्तार से फैलने वाली नस्लें हैं। तो जाहिर है कि उस तरीके का स्ट्रेन, उस तरीके की नस्ल अगर कहीं घुस जाए तो केसेस की आंकड़ों में बड़ी तेजी से बढ़ोतरी होगी। दूसरा मुद्दा ये है कि थक गए भैया अपन, सबको थकान सी महसूस हो रही है कि, कि ये जो दूरीकरण है, नकाब पहनना है, ये सब कितनी, कितने हफ्ते, कितने महीने, कितने साल झेलें। तो कुछ ढिलाई आई है और उस ढिलाई की वजह से भी फैलाव की रफ्तार बढ़ेगी।
तो वो दूसरा मुद्दा है। तीसरा मुद्दा ये है कि ये जो हर्ड इम्यूनिटी की बात हो रही थी, जिसका जिक्र आप कर रहे थे कि डीएसटी ने कहा था कि डीएसटी के सुपर मॉडल ने कहा था कि कहीं फरवरी तक हर्ड इम्यूनिटी में के की परिस्थिति में पहुंच जाएंगे। उसमें परेशानी ये है कि सभी जगह बिल्कुल एक जैसी जैसा प्रमाण नहीं है हर इम्यून लोगों का। किसी मोहल्ले में ज्यादा है कि कहीं कम है, कहीं यूं है, कहीं त्यों है। तो जाहिर है कि छह महीने पहले, अब pune की बात करें जहां मैं बैठा हूं, तो छह महीने पहले भी pune में काफी माइक्रो कंटेनमेंट जोन्स थे जहां बड़ी तेज, तेजी से फैलाव हो रहा था। आज भी pune में आंकड़े बड़ी तेजी से बढ़ रहे हैं, लेकिन उन्हीं मोहल्लों में नहीं बढ़ रहे जहां छह महीने पहले बढ़ रहे थे, अब दूसरे मोहल्लों में बढ़ रहे हैं। अब मुड़ के देखें तो इसमें कोई अचरज की बात नहीं है कि जिन मोहल्लों में पहले बहुत तेजी से वायरस की इंफेक्शन की संक्रमण की रफ्तार बढ़ी थी, वहां आज नहीं बढ़ रही। जहां तब नहीं बढ़ी थी वहां कहीं से आ जाए तो बढ़ने लगे। तो इन सब मुद्दों को देखकर हमने आ, समझना चाहिए इस नई बढ़ोतरी को।
तो ये तो ये अगर आप देखें कि अगर छोटे मोटे उतार चढ़ाव को छोड़ दे तो इसको सर्व भारतीय स्तर पे ये सेकेंड वेव कह सकते हैं। और अगर हम देखें सिर्फ ये पांच छः प्रोविंसेस प्रदेशों की बात हम नहीं कर रहे हैं, अगर हम देखें दूसरे प्रदेशों में भी जहां पर संख्या बहुत बढ़ा नहीं है इस वक्त, पर रफ्तार जो है ऊपर की तरफ है, एक्सेप्ट केरल को छोड़ के, जहां पर उन्होंने काफी ट्रेजेक्टरी फ्लैट कर ली थी, अब उनको धीरे धीरे नीचे आ रहा है। उनमें दो इन, अभी भी इनको गिनती ज्यादा जो इन्फेक्टेड है उस पर की जा रही है, उनकी ग्राफ नीचे है पर दूसरों की ग्राफ बढ़ रही है। उसको लग, देख के लगता है कि एक सेकेंड वेव हिंदुस्तान में इस वक्त आने वाला है और कितना उस पर COVID-19 की वैक्सीन जो हम दे रहे हैं उस पर कितना असर पड़ेगा वो देखने वाली है, क्योंकि अभी उस बड़े मात्रा पे वैक्सीनेशन हुआ नहीं है जिस मात्रा में चाहिए अगर उसको एक्चुअली आपको pandemic को रोकने की स्थिति में जाना है। तो उस पर काफी कम से कम और तीन चार महीना कम से कम लगेगा अगर हम उस स्थिति में pandemic पे थोड़ी सी हम उसमें ब्रेक लगा पाए वैक्सीनेशन के वजह से।
जी, एक बात हम सब याद रखें कि छह महीने पहले सबसे बड़ी तेजी की रफ्तार से जो जहां आंकड़े बढ़ रहे थे वो मोहल्ले थे नागरी, अर्बन, झुग्गी झोपड़ी मोहल्ले, जहां हम बिल्कुल कंधे से कंधा मिलाकर, सांस से सांस मिलाकर रहते हैं। अब जो बढ़ रहे हैं वो गांव में बढ़ रहे हैं आंकड़े, और शहरों में अपार्टमेंट बिल्डिंग्स में, हाउसिंग सोसाइटीज में बढ़ रहे हैं, जहां बढ़ तो जरूर रहे हैं लेकिन साधारण अंतर फासला थोड़ा ज्यादा है लोगों के बीच का। तो मेरे हिसाब से मुझे तो लग रहा है कि जिस तेजी से, जिस रफ्तार से छह महीने पहले हमने आंकड़ों की बढ़ोतरी देखी थी, उस तेजी का चढ़ाव शायद अभी भी हो सकता है देखने में ना मिले, लेकिन आगे चल के देखने वाली बात है। जहां तक टीका, टीकाकरण का सवाल है, वैक्सीनेशन का सवाल है, जैसे कि आप कह रहे हैं, वैक्सीनेशन उतने लोगों तक नहीं पहुंचा जितने लोगों के तक पहुंचने के बाद ही संक्रमण पे कुछ असर पड़ेगा। उसके होने के लिए अभी तीन चार महीने चाहिए। लेकिन उसके बारे में एक बात कहें कि जब जनवरी में लसीकरण, टीकाकरण शुरू हुआ तो दिन में सारे देश में मुश्किल से एक लाख लोगों को टीके मिल रहे थे, और तब यूं लग रहा था कि भैया इसमें अगर बढ़ंत ना हो इस आंकड़े में, टीकाकरण के आंकड़े में, तो देश में सारे लोगों तक टीका पहुंचने के लिए न जाने कितने साल लग जाएं। उस हिसाब से, उस अवस्था से आज की अवस्था बहुत ज्यादा अच्छी है। आज यहां तक पहुंचे हैं कि दस बीस लाख प्रतिदिन टीके दिए जा रहे हैं, फिर भी उतनी अच्छी नहीं है जितनी होनी चाहिए, लेकिन जनवरी के हिसाब से तो काफी अच्छी है।
फिर भी हद तक
तो कहीं किसी हद तक संभावना है कि जुलाई अगस्त तक हम उतनी मात्रा तक टीकाकरण कर पाएंगे जिससे महामारी में कुछ फर्क पड़ेगा। लेकिन तब तक आंकड़ों का क्या होगा देखने वाली बात है।
वो लगाम आ जाएगा। अब कह रहे थे कि उतनी रफ्तार से शायद न बढ़ेगी। इस वक्त थोड़ी चिंताजनक बात यह है कि डबलिंग रेट जो कह सकते हैं करीब 20 दिन में डबल हो रहा है, ये अच्छी फिगर्स नहीं है और इसीलिए इस पर थोड़ी सी नजर रखनी पड़ेगी किस रफ्तार से एक्चुअली बढ़ती है।
जी बिल्कुल।
मैं दूसरी बात पे आना चाहता हूं कि इस वक्त एस्ट्राजेनेका जो कि हमारा इस वक्त सबसे ज्यादा टीके दी जा रही है उसकी COVISHEILD के नाम से, भारत बायोटेक की जो COVAXIN है वो उसका नंबर दो स्थान पे इस वक्त है। तो इसमें कुछ प्रश्न चिन्ह खड़े कर दिए गए हैं, खास तौर से जब डेनमार्क ने ब्लड क्लॉट लेके कुछ सवाल खड़ा किया और इसके बाद कई सारे और देश है एशिया में, थाईलैंड ने भी इसको उस पर रोक लगाया है और अभी आपका नेदरलैंड्स ने भी रोक लगाया है और चार पांच मुल्क है यूरोप में जो इस पर रोक टेम्पररी बंद किया है इसको लगाना। जो उस पे आपको क्या लगता है कि इसकी बेसिस वजह क्या है और इसमें कितनी कॉशन ज्यादा हो रही है, कितना कुछ हद तक जो अलग-अलग टीकी कंपनियां हैं उनकी भी एक कैंपेन इस पे है, क्या लगता है इस पे?
इसमें किसी भी, किसी के लिए भी कुछ कहना खतरे से खाली नहीं है, क्योंकि आगे चल के क्या होगा <laughs> ये तो आगे का वक्त ही बताएगा। लेकिन एक बात हम सब ध्यान में रखें कि चिंता किस मुद्दे को लेकर खड़ी की जा रही है। चिंता इस मुद्दे को लेकर खड़ी की जा रही है कि डीप वेन थ्रोम्बोसिस, धमनियों में खून की गुठलियां जमना, या तो टांगों की धमनियों में खून की गुठलियां जमना, या तो फेफड़ों की धमनियों में खून की गुठलियां जमना, पल्मोनरी एम्बोलिज्म, इसके, इसकी कई घटनाएं हैं। एस्ट्राजेनेका वैक्सीन देने के बाद हुई है, ये दावा है। पहली तो बात यह है कि एक दो दिन से लेकर पंद्रह बीस दिनों तक का फासला है टीका लेने के बाद जब ये घटनाएं घटी हैं। दूसरा मुद्दा ये है जो सबसे ज्यादा अहमियत रखता है कि कितनी घटनाएं हुई हैं ऐसी और कितने टीके दिए गए हैं। तो तीस से एक लाख टीकों में से शायद पंद्रह या बीस एक तरीके की गुठले वाली, गुठली वाली घटनाएं और पच्चीस या तीस दूसरी गुठली की घटनाएं।
सवाल ये है कि अगर टीका ना देते और तीस लोग, तीस लाख लोगों को देखते तो क्या इतने वक्त में, दो महीने, दो महीनों में, ये इस तरीके की इतनी घटनाएं वैसे भी घटती? और जहां तक मेरे देखने में आया है ना, उसमें कोई टीके के साथ संबंध दिखाई दे रहा है, ना आंकड़ों के माध्यम से ये लग रहा है कि ये कोई गंभीर समस्या है जो टीकाकरण के साथ संबंधित है, जुड़ी हुई है। तो जहां तक मैं अभी तक देख सक देख सकता हूं, वहां तक तो ये लग रहा है कि इन सारे देशों के अधिकारियों ने बहुत ज्यादा सावधानी बरतने के लिए ये कदम उठाए हैं और उसी लिए वो ये नहीं कह रहे हैं कि हमने टीकाकरण बंद किया है, ये कह रहे हैं कि हमने टीकाकरण अभी के लिए रोका है और हम कुछ जांच करेंगे और फिर दोबारा शुरू करेंगे।
अच्छा सत्यजीत, इस पे और एक सवाल आता है। अगर हम देखें vaccine nationalism, vaccine geo strategic इस्तेमाल, इन सब बातें आ रही है, खास तौर से अमेरिका, यूनाइटेड स्टेट्स, जिसने अपने मुल्क से कोई टीका का एक्सपोर्ट नहीं करने दे रहा है और दूसरों को कह रहा है कि और टीके आप लगाएं, हमारे ये टीका हम हमारे लिए रखे हुए हैं। उसके तहत इस वक्त अगर जो गरीब मुल्क है जिसे कह सकते हैं, जिनके पास इतनी साधन नहीं है, इनकी कैपेसिटी भी नहीं है कि वो वैक्सीन बहुत ज़्यादा उत्पादन कर पाए और बहुत तुरंत उत्पादन कर पाए, तो उनके लिए सहारा इस वक्त जो है रूस की वैक्सीन, चीन की वैक्सीन और हिंदुस्तान की वैक्सीन है। तीन ही वैक्सीन उनको प्राप्त प्राप्ति हो सकती है इस स्थिति में। तो इसमें अगर हम देखें तो यूरोपियन यूनियन जिसकी काफी ताकत होनी चाहिए वो भी बहुत पीछे है। वो उनका वैक्सीन वो, वो प्राप्त नहीं करा पा रहे हैं। उनकी फैक्ट्रियां जो सनोफी जैसे बहुत काबिल फैक्ट्री होनी चाहिए उसमें कोई उत्पादन नहीं हो रहा है क्योंकि सनोफी का वैक्सीन सक्सेसफुल नहीं हुआ, दूसरा वैक्सीन भी नहीं बना रहा है। तो आपको नहीं लग रहा है जो सवाल इस वक्त डब्ल्यूटीओ में आया है, WHO के अंदर भी जो चर्चा हो रही है कि जितने वैक्सीन उत्पादन करने की काबिल फैक्ट्रियाँ हैं, सबको ये अधिकार होना चाहिए इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की बाहर कि वो वैक्सीन तैयार करे, क्योंकि जब तक पूरे दुनिया के लोगों को वैक्सीन नहीं मिलेगा तब तक pandemic कुछ देशों में रोकना संभव नहीं है। जो काल्पनिक चिंता है यूरोपियन यूनियन अमेरिका की कि हम अपने मुल्कों को बचा लेंगे, बाद में दूसरों की बात करें, तो ये काल्पनिक है इसीलिए कि जब तक इस तरह की pandemic चलेगा जिसका आप जिक्र किए, नए नए नस्लें आएंगे तो फिर वही सवाल पैदा हो जाएगा। जिन देशों में अपने वैक्सीनेट वैक्सीन किया भी है उनके लिए भी वही सवाल पैदा होगा कि नया नस्ल फिर इन्फेक्शन ना करे। तो ये नहीं लग रहा है कि दूरगामी दृष्टि जो दुनिया के स्तर पे होना चाहिए मुल्कों की, कतई ये नहीं है। अभी भी निजी कंपनियों के सहारे हम pandemic, एक पब्लिक हेल्थ डिजास्टर को फाइट करेंगे, यही चिंता सब में अभी भी सबको जकड़े हुए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। और उसमें और दो तीन मुद्दे भी जोड़ना चाहूंगा मैं। एक तो ये है कि कई कंपनियां किसी न किसी बहाने, किसी न किसी तरीके से एक दूसरे की वैक्सीन को टांग खींचने की कोशिश कर रही है। हमारे देश में COVAXIN और COVISHEILD को लेकर बीच में जो बात बतंगड़ हुआ था, वो भी उसी का एक उदाहरण है। और दुनिया भर में ये है, क्योंकि ये तो पूंजीवाद का अविभाज्य अंग है कि निजी कंपनियां मुनाफे के लिए एक दूसरे को नीचे खींचने की कोशिश तो जरूर करें। दूसरी बात यह है कि इन्होंने अपनी अपनी जो क्लिनिकल ट्रायल्स है अपने पास रखी है, अपनी अपनी जो ट्रेड सीक्रेट्स हैं, ये जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस हैं, उसमें सिर्फ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की बात नहीं है, उसमें छो, छोटे छोटे मुद्दे जो आते हैं मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में, उस प्रक्रिया के छोटे छोटे पुर्जों को लेकर ट्रेड सीक्रेट्स भी हैं।
सर, ट्रेड सीक्रेट्स भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, सिर्फ पेटेंट्स ही नहीं। तो इसीलिए मैं प्रॉपर्टी की बात कर
सिर्फ पेटेंट्स नहीं है, सिर्फ पेटेंट्स नहीं है। तो वो भी एक दूसरे के साथ कोई शेयर नहीं कर रहा। अच्छा, एक दूसरे को कुछ भी देने से हर कंपनी हिचकिचाएगी, तो जाहिर है कि जब परेशानी आन खड़ी होगी कि मेरी फैक्ट्री किसी वजह से कोई ट्रांसफार्मर जल गया मानो, कोई कंटेनर फट गया मानो, तो तुरंत दूसरी फैक्ट दूसरे किसी कंपनी की फैक्ट्री शुरू कर पाएगी, ऐसी तो हमने परिस्थिति आने ही नहीं दी। तो यहां तक कि कोई राजी भी हो जाए तब भी शुरू होने में हफ्ते महीने लग जाएंगे।
जो अवस्था आज यूरोपियन यूनियन में है वो ये है कि दूसरी कंपनियां राजी हैं, फिर भी उनके लिए वो सब शुरू करने में तो वक्त लगेगा, क्योंकि पहले से ये करने पे कोई भी राजी नहीं था। तो इन सब मुद्दों को लेकर पूंजीवाद के और मुनाफे के की चौखट में हम आम स्वास्थ्य की बात करें तो इस तरीके की परेशानियां और मुश्किलें तो आन खड़ी होनी ही हैं। और मुझे नहीं लग रहा कि हम में से कोई भी, सिर्फ हिंदुस्तान की बात नहीं है, दुनिया भर का कोई भी देश, एक मान लीजिए क्यूबा को छोड़ के, एक जनवादी दृष्टिकोण से टीकों का निर्माण नहीं कर रहा और इस समस्या का सामना नहीं कर रहा।
और दर्शकों के लिए ये खबर हम देना चाहते हैं, बात हम रखना चाहते हैं, डब्ल्यू एच, WHO का जो कोवैक्स प्लेटफॉर्म की बात है, उस प्लेटफॉर्म में जितनी रकम लगनी चाहिए, जितनी पैसे होने चाहिए, जिस रफ्तार से वहां पर टीकों के वितरण होनी चाहिए, वो बहुत पीछे है इस वक्त। अगर इस रफ्तार से चला तो शायद तीन साल लग जाएगा दुनिया में यही टीके सबको लगाने में, और तब तक वैक्सीन तो बदल रहा है पर हम नहीं बदल रहे हैं। ये हमारी सबसे बड़ी परेशानी इस वक्त है।
बिल्कुल।
मैं यही इसी बात से अपनी बात खत्म करना चाहूंगा। डॉक्टर रथ, प्रोफेसर रथ को धन्यवाद हमारे साथ होने के लिए और इस विषय पे रोशनी डालने के लिए हमारे दर्शकों के लिए। हमारा आज इतना ही NewsClick में। देखते रहिएगा NewsClick और हमारी वेबसाइट में भी आइएगा।